Hello everyone, welcome back to your own channel. आज हम करने जा रहे हैं आपकी worksheet number 80 subject maths class tenth हमारी डेट सेकेंड ऑफ फेब के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वर्कशीट में हम जो आपका चैप्टर स्टैटिस्टिक्स उसके अंदर मीडियन के क्वेश्चन हम कर रहे थे, उसी पे बेस्ड कुछ एग्जाम्पल्स करते हैं, फिर जो क्वेश्चन आज हमें गिवन है उनको ट्राई करेंगे। सो एग्जाम्पल नंबर वन है, मीडियन आपको दिया हुआ है फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन का चौबीस साल का दिया हुआ है, तो वैल्यू आपको निकालनी है एक्स की, ठीक है। सो ये आपको क्लास इंटरवल दिया हुआ है, ये आपको फ्रिक्वेंसीज दी हुई है, तो इसमें एक्स की वैल्यू आपको फाइंड आउट करनी है। सो, बिल्कुल ईजी है, ये तो हमने कल ही किया था। ये दोनों चीज़ तो सेम आपके क्वेश्चंस में, क्लास इंटरवल और फ्रीक्वेंसी, बस क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी ऐड करनी होती है। वो क्या होगी, फर्स्ट वाली तो सेम होती है, आगे ऐड करते जाओ, two plus twenty five twenty seven, twenty seven plus x, और उसके बाद twenty seven plus x plus eighteen, four forty five plus x, forty five plus x plus seven, fifty two plus x, right. So आप इन सबको अगर ऐड करते हो, ऐड करने पे आपको मिलेगा फिफ्टी टू प्लस एक्स, ठीक है। सो ये आ जाएगा फिफ्टी टू प्लस एक्स हो जाएगा एन की वैल्यू, ठीक है, यहाँ पे क्योंकि ऐड करने के बाद ही दिया है आपको। सो, अब यहाँ से एन जो है फिफ्टी टू प्लस एक्स आ जाएगा। सो इसका आधा एन बाई टू निकालेंगे तो इसका आधा twenty six plus x by two हो जाएगा, जो किसके पास है, ट्वेंटी सेवन प्लस एक्स के पास है, तो मीडियन क्लास कितनी होगी, ट्वेंटी टू थर्टी, है ना, इसके पास है, तो क्या होगी मीडियन क्लास, ये होगी। एल क्या हो जाएगा, ट्वेंटी हो जाएगा, एच क्या होगा, थर्टी माइनस ट्वेंटी कितना हो जाएगा, टेन हो जाएगा, ठीक है। फ्रीक्वेंसी कितनी हो जाएगी, एक्स हो जाएगी, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी से पीछे वाली होती है, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी ट्वेंटी सेवन हो जाएगी। बस वैल्यू पुट करनी है, जो मीडियन है उसके अंदर मीडियन आपका ट्वेंटी फोर है आगे बने क्वेश्चन में, तो फॉर्मूला होता है उसका L plus N by two minus C F upon F into H. So median आपको ट्वेंटी फोर गिवन है, एल हमारे पास ट्वेंटी होगा, so N by two fifty two plus x by two minus twenty seven by x into H हमारे पास कितना हो जाएगा, टेन हो जाएगा, ठीक है। सो यहाँ से ट्वेंटी फोर माइनस ट्वेंटी हो जाएगा, कितना हो जाएगा, twenty four minus twenty four हो जाएगी। सो यहाँ से आ जाएगा फोर, उसके बाद इसको सॉल्व करोगे, ठीक है, यहाँ पे आप एलसीएम लोगे ऊपर तो आपको मिलेगा x minus two point two x into में ये टेन यहाँ से ही। सो एक्स के लिए आप सॉल्व करोगे तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी आपके पास, टेन आएगी, ठीक है। एक्स की वैल्यू ही हमें निकालनी थी, बस कुछ नहीं करना, आपको फॉर्मूला वैल्यू पुट करनी है, ठीक है, फॉर्मूला में। नेक्स्ट एग्जाम्पल टू, इसमें क्या गया है, नंबर ऑफ कस्टमर्स हैं जो एक दुकान पे आते हैं डेली, उनका रिकॉर्ड रखा गया है, सौ दिन लगातार देखा गया, उनका रिकॉर्ड रखा गया, तो नीचे डिस्ट्रीब्यूशन टेबल में रिकॉर्ड रखा हुआ है। सो जो मीडियन है कस्टमर्स का वो मिला फाइव ट्वेंटी फाइव, मीडियन आपको गिवन है, तो वैल्यू निकालनी एक्स और वाई की। देखो क्लास इंटरवल, अब तीनों चीज़ें गिवन है, नंबर ऑफ डेज, सॉरी हमारे पास सी आई है, नंबर ऑफ डेज है, और यहाँ से सी एफ हमने निकाल लिया है, ठीक है। सो ये आपका ट्वेंटी टू हंड्रेड से थ्री हंड्रेड, ठीक है, थ्री हंड्रेड से फोर हंड्रेड, ये क्या है, कस्टमर्स हैं जो सोलह दिन में आए, ये एक्स डेज है सेवनटीन ट्वेंटी, ये वाई डेज है, तो एक्स और वाई आपको निकालना है। सो क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी पहले हम निकालेंगे, कैसे निकालेंगे? ऐड करते रहो। फर्स्ट वाली तो सेम होती है सिक्सटीन, अगली में सिक्सटीन प्लस एक्स हो जाएगी, फिर sixteen plus seventeen thirty three plus x हो जाएगी, thirty three plus twenty fifty three plus x हो जाएगी, fifty three plus fifteen sixty eight plus x हो जाएगी, sixty eight plus x plus y, sixty eight plus x plus y हो जाएगा। ठीक है, सो अब हमें क्या करना है, number of total number of days हमें पा, हमारे पास क्या होंगे, हंड्रेड है, तो वो किसके इक्वल होंगे, इसके इक्वल होंगे sixty eight plus x plus y के, यही टोटल है यहाँ पे। तो यहाँ से जो एक्स प्लस वाई है उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, थर्टी टू हो जाएगी, है ना। सिक्सटी एट को इधर माइनस में चला जाएगा, थर्टी टू। ये होगी हमारी क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। अब एन बाई टू निकालो, hundred by two fifty, fifty किसके पास है, मीडियन क्लास कौन सी है फिफ्टी की। देखो जो फिफ्टी की क्लास कितनी हो जाएगी, five hundred to six hundred हो जाएगी। ठीक है, ये जो ट्वेंटी है यही है फिफ्टी के पास, बाकी तो ये उससे भी कम है, सबसे मैक्सिमम ट्वेंटी ही है यहाँ पे, तो five hundred to six hundred हो जाएगा। सो यहाँ से जो एल की वैल्यू है वो फाइव हंड्रेड है, और जो फ्रिक्वेंसी है इसकी क्या है, ट्वेंटी है, इससे पिछली वाली क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी लेते हैं थर्टी थ्री प्लस एक्स हो जाएगा। हाइट हमारे पास कितनी है, माइनस करो सिक्स हंड्रेड में से फाइव हंड्रेड, हंड्रेड आ जाएगी। सो जो मीडियन का फॉर्मूला है L, L plus N by two minus C F upon F into H, तो इसके अंदर जो एल है हमारे पास कितना है, फाइव हंड्रेड है। ठीक है, एन बाई टू कितना है, फिफ्टी माइनस सी एफ क्या है, thirty three plus x by twenty है इंटू हंड्रेड। ठीक है, मीडियन कितना फाइव ट्वेंटी फाइव है, so five twenty five minus five hundred है, सो ये कितना आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। ठीक है, सो यहाँ से इसको आप अगर सॉल्व करते हो तो आपका आंसर कितना हो जाएगा, five into seventeen minus x. X की वैल्यू आपके पास ट्वेल्व आएगी, एक्स ट्वेल्व है तो यहाँ पे x plus y thirty two है, तो एक्स थर्टी और x plus y thirty two है, एक्स ट्वेल्व है, तो वाई कितना बचा, तो वाई हमारे पास बचेगा thirty two minus twelve, twenty बचेगा। ठीक है, तो एक्स ट्वेल्व है और वाई हमारे पास कितना आ जाएगा, ट्वेंटी आ जाएगा। इस तरीके से एक्स वाई वैल्यू की हमने निकाल ली। Now moving to our question, so दो क्वेश्चन आज आपकी वर्कशीट में गिवन है। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, ये मीडियन दिया हुआ है, डिस्ट्रीब्यूशन गिवन आप जो टेबल है thirty two point five median given है। आपकी जो मिसिंग फ्रीक्वेंसी है एफ वन और एफ टू आपको निकालनी है, क्लास इंटरवल दिया हुआ है, फ्रीक्वेंसीज दी हुई है। तो देखो क्वेश्चन नंबर वन, सबसे पहले क्या आपको गिवन है, सी आई आपको गिवन है, क्लास इंटरवल आपको गिवन है, फिर फ्रीक्वेंसी गिवन है, फ्रीक्वेंसी को ऐड करोगे तो एन आपके पास यहाँ पे कितना आ जाएगा, एन आपके पास फोर्टी गिवन है, राइट है ना, हाँ एन आपके पास देखो टोटल फोर्टी गिवन है। ठीक है, सो इसीलिए मैंने ऑलरेडी यहाँ पे F one plus F two ना जोड़ के पूरा टोटल फोर्टी ही लिख दिया। ठीक है, क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी निकालनी है, कैसे निकालोगे, फर्स्ट वाली तो सेम होती है, एफ वन ही हो जाएगी। ठीक है, उसके बाद अगली ऐड करो, F one plus five, nine plus fourteen plus F one हो जाएगा, फिर ठीक है fourteen plus twelve twenty six plus F one हो जाएगा, फिर twenty six plus F one plus F two हो जाएगा। ठीक है, फिर twenty six plus three twenty nine plus F one plus F two हो जाएगा, twenty nine plus two thirty one plus F one plus F two हो जाएगा। तो यहाँ से जो thirty one plus F one plus F two है ये किसके इक्वल हो जाएगा, ये फोर्टी के इक्वल हो जाएगा, टोटल के इक्वल ही तो आएगा ना ये, है ना, ये इसके इक्वल हो जाएगा, फोर्टी के इक्वल हो जाएगा। और यहाँ से एक और चीज़ देखो तो यहाँ थर्टी वन उधर चला जाएगा तो फोर्टी माइनस थर्टी वन कितना हो जाएगा, नाइन हो जाएगा, तो F one F two nine हो जाएगा। ये होगी हमारी फर्स्ट इक्वेशन, ठीक है। ये आपकी वैल्यूज़ अगर एक वैल्यू निकल जाती है एफ वन तो दूसरी की निकालने के काम आती है। सो यहाँ से उसके बाद हमें एफ ये फोर्टी है, फोर्टी का हाफ ट्वेंटी होता है, तो कौन सी आपके पास होगी, जो मीडियम क्लास है वो कौन सी होगी, ट्वेंटी के पास क्या है, ट्वेल्व है, ये है, तो मीडियम क्लास होगी थर्टी से फोर्टी, ठीक है। सो मीडियम, एक मिनट, सो मीडियम क्लास हमारे पास क्या है, थर्टी टू फोर्टी है, तो एल हमारे पास थर्टी है, हाइट कितनी है, forty minus thirty ten, frequency कितनी है, थर्टी टू ट्वेल्व है, इससे पिछली वाली क्या है, cumulative frequency fourteen plus F one है। तो बस अब ये चीज़ें निकल चुकी है हमारे पास, ये आ गया और ये आ गया। अब हमारे पास वैल्यूज़ पुट करनी है जो मीडियन का हमारे पास फॉर्मूला है। मीडियन का फॉर्मूला होता है L plus N by two minus C F upon F into H. L क्या है, थर्टी है, मीडियन हमारे पास थर्टी टू पॉइंट फाइव है, एन बाई टू ट्वेंटी है, cumulative frequency fourteen plus F one है, एफ ट्वेल्व है, इंटू हाइट आपके पास टेन है। सो वैल्यूज़ पुट करेंगे यहाँ पे हम thirty two point five thirty minus करेंगे टू पॉइंट फाइव आएगा। सो यहाँ से क्या हो जाएगा, twenty minus fourteen six minus F one upon में ट्वेल्व इंटू टेन है, इसको कट करोगे सिक्स बाई फाइव आएगा यहाँ पे, ठीक है। तो एफ के लिए अगर आप इसको सॉल्व करते हो तो आप, आपकी एफ की वैल्यू कितनी आएगी, थ्री आएगी। अब एफ वन एफ टू कितना था, नाइन था ना, तो एक थ्री है तो ये कितना बचा, ये सिक्स बचा, नाइन माइनस थ्री सिक्स हो गया। तो F one and F two find out करने थे, तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर वन, ठीक है। यहाँ से स्टार्ट होगा। क्वेश्चन टू है, जो मीडियन है एम्प्लॉयज़ का ऑफिस में वो 82 है, तो आपको मिसिंग फ्रीक्वेंसी जेड आपको फाइंड आउट करनी है। तो वेट केजीज में गिवन है हमें ये, number of student seven twelve seventeen Z thirty two six ten ये आपको दिए हुए हैं, तो आपको वैल्यू निकालनी है जेड की, ठीक है। तो देखो question number two, class interval आपको गिवन है, फ्रीक्वेंसी आपको गिवन है, ठीक है, और इसको अगर आप ऐड करोगे तो एटी फोर प्लस जेड आएगा, और क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी हमें फाइंड आउट करनी है। फर्स्ट वाली सेम होती है सेवन, नेक्स्ट क्या होगा सेवन और twelve nineteen, nineteen plus seventeen thirty six, thirty six plus Z, thirty six plus Z, thirty six plus thirty two sixty eight plus Z, sixty eight plus six seventy four plus Z और seventy four plus ten eighty four plus Z होगा, ठीक है। सो एन बाई टू है यहाँ पे eighty four plus Z by two, right. यहाँ पे अगर हम इसका हाफ करें तो अब एल हमारे पास क्या होगा, ये किसके करीब है, एट्टी फोर, फोर्टी टू के करीब है, राइट। फोर्टी टू के करीब कौन सा है अगर हम देखें, सो हमारे पास क्या हो जाएगा, ये देखो थर्टी सिक्स प्लस जेड ये फोर्टी टू के पास है, तो ये हमारी seventy five to eighty five median class हो जाएगी। तो एटी फाइव में सेवेंटी फाइव माइनस करोगे, टेन आपकी एच होगा हाइट, एल क्या होगा आपका सेवेंटी फाइव होगा, और फ्रीक्वेंसी क्या होगी जेड होगी, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी पीछे वाली होती है थर्टी सिक्स होगी। बस अब वैल्यूज पुट करनी है आपको। मीडियन क्या होगा, L plus N by two minus F by F into H. So यहाँ से मीडियन एटी टू गिवन है, एल आपके पास सेवेंटी फाइव है, और एन बाई टू क्या eighty four plus Z by two है, एफ थर्टी सिक्स है, और ये हाइट हमारे पास टेन गिवन है। सो z इधर नीचे डिवाइड में ऊपर जाके मल्टीप्लाई में हो जाएगा। So z into eighty two minus seventy five होगा सेवन जेड। इसको सॉल्व करने पे टू से हमारे यहाँ पे टेन कट जाएगा, फाइव आ जाता है। Eighty four minus seventy two यहाँ पे एलसीएम लिया है हमने, ठीक है, thirty six into two seventy two, so eighty four minus seventy two twelve आएगा आपका। Twelve into five sixty plus में फाइव जेड हो जाएगा, फाइव जेड इधर जाके माइनस में हो जाएगा, तो आपकी जो जेड की वैल्यू है वो आ जाएगी थर्टी, ठीक है। तो जेड हमें फाइंड आउट करना था, तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर टू, ठीक है। तो ये दो क्वेश्चन आज आपकी वर्कशीट में गिवन थे। आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गए हैं। कोई भी डाउट है किसी भी क्वेश्चन में तो कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं, और अगर आपको लेक्चर अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.